ओम श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दोस्तों, मैं शिविका आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल शिव नंदिनी शिविका में हार्दिक स्वागत करती हूँ। आज का ये ज्योतिष वीडियो वृश्चिक राशि वालों के लिए बेहद ही विशेष होगा। आपका कैरियर, जॉब, लव लाइफ विद्यार्थियों के लिए कैसा रहेगा जून का महीना, भाग्य कैसा होगा, कैरियर और बिजनेस में क्या कुछ नए और बड़े बदलाव आपके इंतजार कर रहे हैं जून के महीने में, नवग्रह आखिर आपको क्या फल देने में सक्षम होंगे इस महीने, जो कुछ भी दोस्तों आप जानना चाहते हैं सब कुछ यहाँ पर हम डिटेल में जानेंगे। जून महीने की मंथली प्रेडिक्शंस करेंगे, हर एक फैक्ट को ना सिर्फ जानेंगे बल्कि समझेंगे भी। But one thing just make sure करें कि आपकी जो जन्म की राशि है वो वृश्चिक ही है। प्लीज़ आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स को चेक कीजिए, अगर आपका जन्म डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर मेंशन किए हुए नक्षत्र में हुआ है तो डेफिनेटली आपकी राशि वृश्चिक ही है। अदरवाइज नाम के अकॉर्डिंगली, नाम के पहले अक्षर के अकॉर्डिंगली अगर आप वृश्चिक राशि से हैं तो I definitely sure कि ये प्रेडिक्शंस आपके लिए है ही नहीं। जन्म की राशि एस्ट्रोलॉजी के अकॉर्डिंगली दिया जाता है दोस्तों, वो भी नक्षत्र के बेसिस पर। सो मेक श्योर करें कि आपकी राशि वृश्चिक ही है, तभी ये वीडियो आपसे रेजोनेट करेगा। बाकी नाम के पहले अक्षर से अगर आपको लगता है कि आप, आपकी राशि वृश्चिक ही है तो होगा, बट ये प्रेडिक्शंस आपके लिए नहीं है, क्योंकि एस्ट्रोलॉजी में हमेशा जन्म की राशि से ही प्रेडिक्शंस की जाती है। तो बेहतर होगा कि आप अपनी जन्म के राशि के अकॉर्डिंगली ही उन प्रेडिक्शंस को देखें। चलिए अब शुरू करते हैं। जैसे ही दोस्तों जून का महीना शुरू होगा तो आपके राशि से नवग्रहों की स्थिति कुछ इस प्रकार से रहेगी जैसे कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। आपके छठे घर में होंगे देवगुरु बृहस्पति, राहु और बुधदेव। नाइन्थ हाउस में होंगे मंगल देव के साथ में शुक्रदेव, सूर्यदेव होंगे आपके सेवेंथ हाउस पर, फोर्थ हाउस में होंगे शनि महाराज और ट्वेल्थ हाउस में होंगे आपके केतु ग्रह। सबसे पहले बात आपके स्वास्थ्य की। फर्स्ट हाउस बनता है दोस्तों हेल्थ का घर, स्वास्थ्य का घर, जिस घर के मालिक बनते हैं आपके मंगलदेव, जो कि जून के पूरे महीने नीच का होकर आपके भाग्य के घर नाइन्थ हाउस में रहेंगे। वैसे तो स्वास्थ्य आपका बहुत अच्छा देखा जा रहा है, लेकिन एक चीज जो आपको परेशान कर सकती है वो है आपका पेट। जी, पेट से रिलेटेड परेशानियों से आपको इस महीने थोड़ी बहुत डील करनी पड़ सकती है, जैसे डाइजेशन में प्रॉब्लम होना, गैस कब्ज की प्रॉब्लम होना, तो इन चीज़ों से आपको थोड़ा डील करते हुए देखा जा सकता है। इसके अलावा स्वास्थ्य आपका अच्छा रहेगा। अब बात विद्यार्थियों की या जो कुछ सीखने की, कुछ लर्न करने की कोशिश कर रहे हैं उनके लिए कैसा रहेगा ये महीना, चलिए देखते हैं। फिफ्थ हाउस दोस्तों आपके लर्निंग, आपके विद्या बुद्धि का घर बनता है, जिसके मालिक बनते हैं आपके देव गुरु बृहस्पति, जो कि आपके छठे घर में रहेंगे राहु के साथ में विराजमान होकर।
सिक्स्थ हाउस वैसे तो अच्छा नहीं माना जाता है कुंडली के अंतर्गत, पर सात जून से पहले लर्निंग, पढ़ाई विद्यार्थियों के लिए new admission, form fill up के दृष्टि से यह समय अच्छा रहेगा, बट सात जून के बाद ना थोड़ा सा अप्स एंड डाउन भरा रहेगा समय। इसके अलावा भ्रम की स्थिति थोड़ी बन सकती है क्योंकि चांडाल योग बना रहेगा। रही बात कंपटीशन के लिए, तो कंपटीशन के दृष्टि से, उसके प्रिपरेशन के दृष्टि से जून महीने की यह समय ना ज्यादा अच्छा रहेगा और ना ही बुरा रहेगा। अब बात लव लाइफ के, फिफ्थ हाउस ही दोस्तों बनता है आपके लव लाइफ का घर, जिसके मालिक बैठे हैं डिजीज के घर यानी कि सिक्स्थ हाउस पर, वो भी राहु के साथ में। सात जून से पहले रिलेशन अच्छा रहेगा, बट सात जून के बाद थोड़ा सा चिंता आपके पार्टनर को हो सकता है, खासकर जो आपके पार्टनर हैं वो थोड़ा सा ओवर थिंकिंग के शिकार भी बनते हुए दिख रहे हैं। एक चीज़ आप गलती से बोल दोगे तो वो उसी बात को पकड़ के बैठ जाएंगे कि आपने क्यों कहा, कैसे कहा उनसे, किस बेसिस पर कहा उनसे, कैसे बोल सकते हो आप इस तरीके से। तो ये, ये चीज़ ना थोड़ा आप दोनों में इशू बन सकता है। बाकी सात जून से पहले सेल्फ रिस्पेक्ट की बातें भी ज़्यादा करते हुए दिखे जाएंगे आपके पार्टनर। अगर आप कॉल बैक टाइम पर नहीं करोगे तो वो बोलेंगे आपने कॉल बैक किया था क्या, जो मैं वापस कॉल करके आपको डिस्टर्ब करूं, यानी कि बातें करते करते ताने भी मारते हुए दिखे जाएंगे। मेरा कोई सेल्फ रिस्पेक्ट है नहीं क्या जो मैं आपके पीछे घूमती फिरूं। अगर आप गलती से बोल दोगे कि आप बिजी थे किसी काम में तो वो उल्टा आप पर ही बरस पड़ेंगे, वो कहेंगे कि भाई बिजी आप ही नहीं हम भी होते हैं, तो समझो ये। तो ये चीज़ ना थोड़ा सात जून से पहले आएगी, लेकिन सात जून के बाद ओवर थिंकिंग का इशू आप दोनों के बीच में आएगी। बाकी लव लाइफ अच्छी रहेगी। बेटर होगा कि आप उन्हें क्लियरली बताने की कोशिश करें ताकि वो ज़्यादा सोचे ना और आप दोनों में प्यार बना रहे। अब बात मैरिड लाइफ की, सेवेंथ हाउस घर है मैरिड लाइफ के साथ साथ मैरिज का, जिस घर के मालिक बनते हैं आपके शुक्रदेव, जो कि नाइन्थ हाउस में विराजमान हैं मंगल देव के साथ में। आपके लाइफ पार्टनर इस महीने थोड़ा सा वीक पड़ सकते हैं या थोड़ा सा वीक फील कर सकते हैं। और एक चीज जो कि सोलह जून के बाद घटित हो सकता है, सोलह जून के बाद कुछ ऐसा होगा कि आपके पार्टनर अगर वो कहीं पर अपना ओपिनियन दे रहे होंगे तो अगर आप अपना ओपिनियन दे देंगे तो वो आपके ओपिनियन को मानेंगे ही नहीं, वो अपने ओपिनियन पर ही अड़े रहने की कोशिश करेंगे और अड़े ही रहेंगे। जिद्दी स्वभाव थोड़ा रहेगा, यानी कि आप दोनों के विचारों में थोड़ा डिफरेंस देखा जाएगा। बाकी मैरिड लाइफ अच्छी रहेगी, लेकिन सात जून से पहले थोड़ा ज्यादा ही स्वाभिमानी टाइप हो सकते हैं आपके पार्टनर। अब बात मैरिज की, जिनका विवाह नहीं हुआ है उनकी उनकी बात करें तो अच्छे प्रपोजल आ सकते हैं, लेकिन उसी बीच आप थोड़ा सा भ्रमित भी हो सकते हैं। हाँ करें ना करें, परिवार सही होगा कि नहीं होगा, इन सब में आप थोड़ा टेंस में भी रह सकते हैं, बाकी सब बढ़िया रहेगा। अब सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक भाग्य, कैरियर और बिजनेस की बात करें। भाग्य की तो नाइन्थ हाउस बनता है, भाग्य का घर, जिसके मालिक बनते हैं आपके चंद्रदेव, जो हर सवा दो दिन में एक घर से दूसरे घर ट्रांजिट करते हैं। भाग्य का साथ वैसे इस महीने बहुत ही अच्छा देखा जा रहा है। मांगलिक कार्य, इन्वेस्टमेंट, शेयर मार्केट आदियों के लिए यह समय बहुत ही अच्छा रहेगा। ना के बराबर रुकावटों का सामना करना पड़ेगा। वैसे तो वृश्चिक राशि वालों के लिए अभी तक उनकी जो ग्रह दशा है वो तो बहुत ही अच्छी देखी जा रही है, लेकिन आपकी कुंडली में ग्रह दशा आपके कैसे हैं वो हमें नहीं पता। चलिए अब बात करते हैं आपके करियर और बिजनेस की, क्या कुछ नए बदलाव आ रहे हैं। टेंथ हाउस दोस्तों इन दोनों का घर बनता है, जिस घर के मालिक बनते हैं आपके सूर्यदेव, जो कि आपके सेवेंथ हाउस में विराजमान होंगे जून के महीने में। करियर में और बिजनेस में कोई बड़ा डिसीजन लेना है तो 16 जून से पहले लेना बेहतर होगा आपके लिए। 16 जून से पहले का समय अच्छा रहेगा। बिजनेस में अनसेटिस्फेक्शन थोड़ा रहेंगे आप, खासकर 16 जून के बाद। इवन करियर में भी अनसेटिस्फेक्शन का समय शुरू होने वाला है 16 जून के बाद। आप कितना भी परिश्रम करें, आप कितना भी कोशिश करें, आपको वो कम ही लगेगा। इवन जो आपको मिलेगा रिजल्ट्स में परिणाम स्वरूप, उससे भी आप संतुष्ट नहीं होते हुए दिखेंगे, क्योंकि टेंथ हाउस के मालिक तब आपके एट्थ हाउस में होंगे, जो कि घर ही होता है अनसेटिस्फेक्शन का। तो ऐसे में डेफिनेटली थोड़ा असंतोष आप रह सकते हैं। बाकी अगर आप केमिस्ट, ड्रगिस्ट, ज्वेलरी से रिलेटेड काम करते हैं, या फिर डॉक्टर हैं, या फिर सिनेमा संगीत से रिलेटेड कार्य करते हैं, या फिर गवर्नमेंट के अंडर में काम करते हैं, या, या फिर टेलीविज़न या फिर लकड़ियों के रिलेटेड अगर आपका काम है तो डेफिनेटली बहुत अच्छा जाएगा। बट 16 जून से पहले, उसके बाद इन सब के रिलेटेड कार्यों में थोड़ा अनसेटिस्फेक्शन के साथ साथ थोड़े रुकावटों के साथ डील करना पड़ सकता है आपको। भाग्य अच्छा है, बिजनेस में लाभ और नौकरी मिलने की पॉसिबिलिटीज रहेगी। साथ में सेविंग्स के घर पर भी दृष्टि, यानी नो डाउट आप इस महीने सेविंग्स भी कर पाएंगे। तो ये बताया हमने सब कुछ जो भी आप जानना चाहते थे विथ the fact. आशा करते हैं ना सिर्फ वीडियो पसंद आई होगी बल्कि पूरी वीडियो आपको पूरी तरीके से समझ में भी आई होगी, सारे फैक्ट्स आपको समझ में जरूर आए होंगे। तो चलिए अब हम मिलते हैं और एक राशि के प्रेडिक्शंस के साथ। Till then take care and bye bye.